खस्ता मटर कचौड़ी की रेसिपी। सर्दियों के मौसम में ताज़े मटर से बहुत ही आसानी से आप घर में खस्ता कचौड़ी बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है और बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप इसे सफ़र में, सुबह का नाश्ता हो या शाम का नाश्ता, आप किसी भी समय इसे बना सकते हैं और बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो मैंने यहाँ पर ले लिया है ताज़े मटर को। मटर को हम मिक्सचर जार में डाल के दरदरा सा पीस लेंगे। तो मटर को डाल देते हैं। मैंने मटर को पीसने से पहले अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। और मैंने यहाँ पर ले लिया है दो छोटा सा टुकड़ा अदरक का और दो हरी मिर्च को मैंने तोड़ करके डाल दिया है। अब चलिए इसका दरदरा सा पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड, मैंने दरदरा सा पीस लिया है मटर को। बिल्कुल इसी तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। थोड़ा सा दरदरा सा ही होगा तो मुंह के अंदर जब मटर आता है तो बहुत बढ़िया लगता है खाने में। तो चलिए अब आटे का डो बना के तैयार कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर मैदा का यूज़ कर रही हूँ जिससे हमारा कचौरी खस्ता बनेगा। तो मैंने यहाँ पर दो कप मैदा को ले लिया है। अब बीच में इस तरीके से खाली कर देंगे और स्वाद के अनुसार नमक को ऐड कर देंगे। और हाथ में मैंने एक चम्मच अजवाइन को ले लिया है। इस तरीके से क्रश करके डालेंगे तो अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और मोयम के लिए मैंने यहाँ पर चार बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पर oil को डाल दिया है। आप चाहे तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर oil को डाला है। अब अच्छे तरीके से हम इसे मिक्स कर लेंगे। हाथों से रगड़ते हुए अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे जिससे मैदे के रेसे रेसे तक मोयम अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। जब आप मुट्ठी बांधेंगे तो इस तरीके का बंध जाना चाहिए हाथ में। तो अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटा गूंथ लेते हैं। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हमने कचौरी का डो बना करके तैयार कर लिया है। कचौरी के लिए जो डो बना करके तैयार करते हैं वो ना ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए, ना ही ज़्यादा हार्ड होना चाहिए, बिल्कुल बीच की कंसिस्टेंसी में होनी चाहिए। अब हम इसे एक कपड़े से ढक करके हम छोड़ देते हैं रेस्ट होने के लिए, जब तक हम कचौड़ी का फिलिंग बना करके तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर चढ़ा दिया है कढ़ाई को गैस पर। अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच oil, एक चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच दरदरा कुटा हुआ सौंफ, एक चौथाई चम्मच हींग को डाल देंगे। हींग को तो डालना जब बहुत ही ज़रूरी है, इसे बिल्कुल भी ना भूलें, इससे अच्छा फ्लेवर आता है कचौड़ी में। अब इसमें डाल देंगे हम दो चम्मच बेसन को। बेसन हमारा मटर में हमारा बाइंडिंग लाने का काम करेगा। तो अच्छी तरीके से एकदम धीमी आंच पर हम बेसन को भून के तैयार कर लेते हैं।
जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। थोड़ी देर तक भूनने के बाद तब हम इसमें डाल देंगे मटर को। तो बेसन हमारा भून गया है, अब हम इसमें मटर को डाल देते हैं। मटर को डालने के बाद थोड़ी देर तक हम सभी चीज़ों में मिक्स करते हुए मटर को भून लेंगे। गैस के फ्लेम को कम ही रखें, ज़्यादा हाई पर मत रखें, नहीं तो जल जाएगा। तो इसे अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया है। अब स्वाद के अनुसार नमक को भी डाल देंगे। नमक को डालने के बाद मटर में मिक्स कर लेंगे नमक को अच्छी तरीके से। मटर को हम थोड़ी देर तक भूनेंगे, करीब एक मिनट तक, जिससे इसका कच्चापन दूर हो जाए। एक मिनट भूनने के बाद अब हम सूखे मसालों में ऐड कर रहे हैं एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर। ये रेगुलर वाला है, इसीलिए ये थोड़ा सा तीखा होता है तो मैं यहाँ पर कम यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो ज़्यादा तीखा डालना चाहें तो डाल सकते हैं ज़्यादा भी। तो सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करके मैंने एक मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। चाट मसाला और गरम मसाला डालने से बहुत ही अच्छा सा चटपटा सा हमारा फिलिंग बनके तैयार होगा और गरम मसाला से बहुत बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा हमारे फिलिंग में। अब कसूरी मेथी को मैंने यहाँ पर हाथों से क्रश करके मैंने डाल दिया है और कुछ हरा धनिया को डाल दिया है और भी फिलिंग का स्वाद बढ़ के दुगुना हो जाएगा। तो इसीलिए इन सभी चीज़ों को ज़रूर डालें, बहुत ही टेस्टी फीलिंग बनके तैयार होता है। तो देखिए हमारा फीलिंग बिल्कुल तैयार है कचौड़ी के स्टफिंग के लिए। तो इसे साइड में रख देते हैं और हमारा जो कचौरी का डो है वो भी बिल्कुल सेट हो गया है। अब हाथ से हम इस तरीके से मिला लेंगे अच्छी तरीके से। तो चलिए फ्रेंड, कचौड़ी के स्टफिंग के लिए लोई को काट के तैयार कर लेते हैं। तो इस तरीके से अब हम यहाँ फ्लेप पर इस तरीके से थोड़ा सा oil को हम फैला देंगे और कचौरी का जो आटा है उसे हम इस तरीके से oil में मिक्स करके इस तरीके से हाथों से फैला देंगे। इस तरीके से फैलाने के बाद अब हम इसे चाकू से इसका छोटा-छोटा लोई जो है उसको हम कट करके तैयार कर लेंगे।
इसको हम साइड में रख लेंगे एक प्लेट में। अब जो हमारा फिलिंग है उसका हम छोटा छोटा नींबू के आकार में हम गोली बना करके तैयार कर लेंगे स्टफिंग के लिए कचौरी का। तो बिल्कुल इसी तरीके से नींबू के आकार का आप बना करके गोली को एक प्लेट में रख लें। बिल्कुल इसी तरीके से सारे गोली को हम बना करके तैयार कर लेते हैं स्टफिंग के लिए। तो देखिए फ्रेंड, सारे गोली को मैंने बना लिया है स्टफिंग के लिए। अब हमने जो कचौरी का लोई काट के तैयार किया था, उसे इस तरीके से हाथों में गोल करके कटोरी का आकार दे देंगे। बिल्कुल इस तरीके से कटोरी के जैसा बना लेना है लोई को। आप देख सकते हैं फ्रेंड, और बीच में इस तरीके से हम फिलिंग को डाल करके इस तरीके से दबाते हुए अंगुली से और ऊपर की ओर खींचते हुए इस तरीके से पैक कर देना है। बिल्कुल ही आसान है फ्रेंड, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी कचौड़ी का स्टफिंग करके तैयार कर लेना है और हाथों से इस तरीके से हथेली से दबाते हुए कचौड़ी को बना लें। तो देखिए फ्रेंड, इसी तरीके से स्टफिंग करके तैयार कर ले कचौड़ी को। मैं एक बार फिर से दिखाती हूँ, हाथों से इस तरीके से, इस तरीके से फैला दें। बिल्कुल भी कुछ भी नहीं करना है, बस हमारा कचौड़ी बनके तैयार हो गया है। मैं एक बार फिर से दिखाती हूँ। हाथों में इस तरीके से लोई को बना लें, उसके बाद इस तरीके से कटोरी का आकार दे दें। इस तरीके से फैलाते हुए बीच में फिलिंग को डाल करके इस तरीके से दबाते हुए ऊपर की ओर खींचते हुए इसे पैक कर दें और हथेली में इस तरीके से दबाते हुए कचौरी को बना करके तैयार कर लें। तो सारे कचौरी को हम इसी प्रकार से स्टफिंग करके तैयार कर लेंगे। तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए, हमने सारे कचौरी का स्टफिंग कर लिया है। अब चलिए इसे तल लेते हैं। तो मैंने oil को पहले से कढ़ाई में गर्म होने के लिए छोड़ दिया था। oil हमारा गर्म हो गया है। oil बस इतना ही गर्म होना चाहिए जो कि हमारा जब हम कचौड़ी इसमें डालें तो ये तुरंत में लाल नहीं होने लग जाए, बस थोड़ा सा गर्म हो तभी आप कचौड़ी को oil में डालें और गैस के फ्लेम को बिल्कुल कम रखें जिससे हमारा कचौड़ी क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो गैस के फ्लेम बिल्कुल धीमी आंच पर हम कचौड़ी को बना करके तैयार करेंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड, कचौड़ी भी फूलने लगा है।
आप भी इसी तरीके से बनाएँगे तो अच्छी कचौरी बन के तैयार होगी मटर की। कचौरी हमारा देखिए अच्छा कलर आने लगा है। अब हम गैस के फ्लेम को थोड़ा सा हाई कर देंगे, जिससे हमारा कचौरी जल्दी सा बन के तैयार हो जाए। तो देखिए फ्रेंड, हमारा कचौरी बन के तैयार हो गया है। कलर भी कितना बढ़िया आया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। सारे कचौरी को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। सारे कचौरी को निकालने के बाद फिर से इसी तरीके से हम दूसरे बार भी कचौरी को बढ़िया तरीके से तल के तैयार कर लेंगे। तो मैं आपको सर्व करके दिखाऊंगी कितना बढ़िया हमारा मटर की कचौरी बनके तैयार हुआ है। बिल्कुल इसी तरीके से दूसरे बार भी हम कचौरी को अच्छी तरीके से तल के तैयार कर लेंगे। तो हम सर्व करके आपको दिखाते हैं कितना बढ़िया हमारा मटर की कचौरी बनके तैयार हुआ है। सारे कचौरी को हम प्लेट में निकाल लेंगे। बिल्कुल गर्मा गर्म हमारा कचौरी, मटर की कचौरी बनके तैयार हो गया है फ्रेंड। आप इसे हरा धनिया की चटनी, सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं या आप चाहें तो सब्जी के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इसे सफ़र में ले जा सकते हैं, सुबह के नाश्ता में खा सकते हैं, शाम के नाश्ता में बना सकते हैं, या आपके घर मेहमान आने वाले हों तो झटपट ये कचौड़ी बना करके आप उन्हें खिला सकते हैं। वो आपके तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। बिल्कुल जिस तरीके से हमने मटर की कचौड़ी का फिलिंग का मसाला जो जो मैंने इसमें डाला है, बिल्कुल उसी तरीके से आप डालेंगे तो बहुत बढ़िया फिलिंग बनके तैयार होगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही क्रिस्पी हमारा मटर की कचौड़ी बनके तैयार हुआ है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड, अगर आपको आज की मेरी मटर की कचौड़ी की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें मेरी रेसिपी के वीडियो को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ और आपका पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Bye bye.